राजा परीक्षित को परमंध शुकदेव ने मृत्य उपस्थित होने पर राजा परीक्षित के जीवन मुक्त होने के लिए अपने सारे कर्टवियों को अशेश होकर मुक्त होने के लिए और भगवान कृष्ण में अभी चल निष्ठा पराप्त करने के लिए उनसे जिग्य प्रियासाकी और प्रमण सुक्दे उनको उपदेश किया पेदव व्यास जी के द्वारा प्रणीत बारह सकंदों में अठारह हजार श्लोकों का ये महा पुरान है उसका सापता ही क्या ख्यान यहां हो रहा है पहले दिनों में मनुकर्दम संबाद परियंत होता है दूसरे दिन अरिश्भाग ख्यान परियंत होगा तीसरे दिन सब्तम असकंद पूरा करेंगे चोथे दिन भगवान करशन के जन्म तक की कथा होगी पांचमे दिन रुक्मनी जी के विद्वाह तक की कथा होती है फिर पूरुनता से भगवान कृष्ण का ही चरित्र होना है उसके क्रम बटे हुए हैं किसी दिन में जन्म भगवान की बाल लीला पे बाहादी लीला है